अनाज, मच्छी, मछली, paneer, lassi, शहद, गुड़, आटा, छाछ और मूरी, इस पे जो पहले ये सब एग्जेम्प्टेड थे, इन पे पांच परसेंट GST लगेगी। इस पे रिव्यू एक बार भी सरकार ने नहीं किया, बोले बिल्कुल ठीक है, इस पे तो लगनी ही चाहिए। दूसरा निर्णय किया कि एक हजार रुपये तक की जो होटलें हैं, जो प्रति दिन का एक हजार रुपया लेती है, उन पे GST लगेगी बारह प्रतिशत। वो भी पहले उस पे नहीं लगता था, पर मजाल है गरीब आदमी कहीं जाके रुक जाए, क्योंकि एक हजार रुपये में मोदी जी के मित्र वाले तो रुकेंगे नहीं उन होटलों में। ये तो सामान्य होटलें हैं, इसमें देश के मिडिल क्लास लोग, <coughs> देश के निम्न आय वर्गीय परिवार के लोग रुकते हैं, तो उस पर बारह प्रतिशत GST लगा दी। और तीसरा जो मुख्य निर्णय किया सैंतालीसवीं मीटिंग पे कि राइटिंग में जो इंक काम में आती है, जो प्रिंटिंग में इंक काम में आती है, जो चम्मच है, जो पेंसिल है, जो शार्पनर है, हमारे छोटे-छोटे बच्चे जो स्कूल में प्रयोग में लाते हैं, उस पे GST बारह से अट्ठारह प्रतिशत करो। हाँ, उस मीटिंग में एक निर्णय और होना था। वो निर्णय ये होना था कि कैसीनो पर, हॉर्स रेसेस पर, लॉटरी पर अट्ठाईस प्रतिशत GST लगाई जाए, पर सरकार ने कहा नहीं, इसको अभी रिव्यू करेंगे। जब देश में कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स सीपीआई सात दशमलव जीरो चार प्रतिशत है, मई दो हज़ार बाईस का डाटा है, और अप्रैल दो हज़ार बाईस में सात दशमलव सात नौ प्रतिशत था। जो रिजर्व बैंक की जो परमिसिबल लिमिट है छह परसेंट, उससे लगातार बढ़ रहा है। उस ऐसे इन्फ्लेशनरी एनवायरनमेंट में हमारी सरकार ने क्या तोहफा दिया कि आटे पर GST लगाओ। आटे को कराया मध्यम आय वर्गीय की थाली से टाटा। ये हमारी सरकार ने फैसला लिया सैंतालीसवीं मीटिंग में।